दोस्तों, जय माता की राधे राधे आप सभी को। तो आज के इस ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। आज माधव आए हैं अपने घर के गार्डन को घूमने के लिए, जो कि मेरे घर के फ्रंट की तरफ़ पड़ता है। यहाँ का फूल हर रोज़ इनके ऊपर चढ़ाया जाता है तो मैं सोची चलो आप इनको ये गार्डन दिखा देती हूँ। इस फूल का ये हार पहने, ये सो के जैसा रहता है, खुशबू नहीं आती, पर बहुत सुंदर लगता है। इसके पीछे एक और फूल है, वो भी बहुत अच्छा खिलता है, अभी इधर से नहीं दिख रहा है। और यहाँ पे जासवंत का एक एक थाली भर भर के फूल सुबह मिलती है, लेकिन ये वीडियो मैं साढ़े बारह बजे के लगभग बना रही हूँ। इसके लिए इस टाइम पे फूल टूट चुका है। और ये वाला जो फूल है ना, इन लोग का खुशबू बहुत सुंदर आती है। ये पूरा एरिया मेरे घर के सामने की तरफ़ आता है, जहाँ पे पूरा फूल वगैरह है और सब तीन चार जगह दीप वगैरह लगाया जाता है। जैसे कि एक ये बेल का पेड़ है, इसके अंदर शिवलिंग को मैंने ना पहले वाला जो पुराना शिवलिंग था थोड़ा सा उसका पीतल का ये सब खंडित हो गया था, तो इसके अंदर मैंने सीमेंट लगा के स्थापित कर दी थी। और यहाँ पे हर रोज़ डेली पूजा होता है और दो साल पहले मैंने की थी। जस्ट इसी के बाजू में समी का पेड़ है, जो कि शिव जी को पसंद है और शनिवार के दिन पूजा भी होता है। तो ये है समी का पेड़, सामने तुलसी का पेड़ रहता है और नीम का पेड़ है, तो उन सबको डेली ये सब पूजा होता है, यहाँ से फूल तोड़ा जाता है। तो ये इनको दिखाना ज़रूरी था, तो यहाँ पे घूम के आ गए। तो अब मैं आ गई हूँ पैकिंग करने के लिए शाम के टाइम, क्योंकि कल का हमारा फ़्लाइट है, हम और माधव मुंबई जा रहे हैं और बाकी सब लोग लेट आने वाले हैं, यानी कि नौ या दस का शायद टिकट है, तो सब लोग आने वाले हैं। तो अभी मैं इनका फटाफट से पैकिंग कर देती हूँ, क्योंकि सारे कपड़े ना इनको थोड़े से इधर उधर है धुल के रखाते थे और ये कपड़ा मैं पहनाने वाली हूँ, तो इसको मैं साइड में निकाल देती हूँ। और यहाँ पे इनको मैं ना एसी में बैठा दी हूँ, क्योंकि आज बहुत गर्मी है, तो इनको मैं यहीं पे कुर्सी लगा के बैठा दी हूँ, तो बहुत ठंडा लग रहा है, तो इनको भी अच्छा लग रहा है। बीच बीच में मैं इनका लाड भी कर ले रही हूँ। और ये इनके छोटे छोटे कपड़े हैं जो कि बहुत सुंदर लगते हैं पैकिंग करने में भी और देखने में भी। देखिए आप सब भी दर्शन कर लीजिए इस कपड़े का। तो फिर उसके बाद अभी इनका ये सब ज्वेलरी वगैरह रखा था, तो ये सब भी मैंने सोची चलो पैकिंग कर लेती हूँ। जहाँ जहाँ रखा पहन के उतारते हैं ना, वहीं वहीं सब एक जगह रख देते हैं, तो सब ढूंढ ढूंढ के जमा करना पड़ा। और ये तो खुला ही नहीं, इनको पहनाने के लिए मैं लाई थी। तो बस अभी मैं ये सब रखूँगी और पैकिंग कर लूँगी। तो पैकिंग का भी मैं थोड़ा सा ही दिखाऊंगी, क्योंकि वीडियो में लास्ट तक दिखाने वाली हूँ मुंबई पहुँचने तक का, तो आप सब वीडियो को पूरा देखिएगा। इसके लिए मैं थोड़ा थोड़ा इसमें ऐड कर रही हूँ। अब मैं आप सबसे नेक्स्ट डे मिल रही हूँ, जिस दिन मुझे जाना है। तो माधव के लिए कपड़े नहीं आए थे, तो अभी बाबूजी गए तो उनको दो जोड़ी कपड़े लाए हैं।
क्यों लड़का वाला बा? मोना के वाला बा। एक एक खोल के देखी कैसे बा। हाँ?
जी ना एक ही में का दो जोड़ी कपड़े लाए थे, कलर चेंज था तो इसमें का माधव के पास दो तीन जोड़ी है तो वही मैं बोल रही थी एक ही मैं लेती हूँ और एक रिटर्न कर दो या फिर किसी को बच्चा होने वाला तो उनको दे दो गिफ्ट। तो वही अम्मा से बातें हो रही थी, फिर अभी माधव भी रेडी हो गया, मैं भी रेडी हो गई हूँ जाने के लिए, क्योंकि इस टाइम पे बज गया है एक और मुझे डेढ़ बजे के लगभग निकलना है। इनको मैंने दही गुड़ खिला दिया और बड़े सुंदर से इस कपड़े में लग रहे हैं। आप सबको कैसे लग रहे हैं ज़रूर कमेंट में बताना।
साढ़े चार पूरा खड़ा
तो माधव और मैं दही शक्कर खा के रेडी हो गया और सब सामान चला गया गाड़ी में। तो अब बस अब निकलने की तैयारी हो रही है और मेरा सवा चार का फ़्लाइट है शाम का और मैं डेढ़ बजे के लगभग दोपहर को निकल रही हूँ। तो सभी बच्चे लोग अभी माधव को प्यार कर रहे हैं, माधव भी सबसे मिल रहे हैं और अम्मा, बाबूजी और मेरा एक भाई आए हुए हैं जो कि मेरे से बड़े हैं तो वो बाहर बैठे हुए हैं, वो भी मुंबई में ही रहते हैं, लेकिन अभी पाँच छः दिन हुआ गाँव आए हैं भाभी को ले जाने के लिए। तो अभी आज हम लोग से मिलने आए हैं तो अभी बाहर बैठे हुए हैं और बाबूजी भी माधव से मिल रहे हैं अभी। तो अम्मा बाहर जाके बैठ चुकी हैं और बाबूजी का भी मैं पैर पड़ के फिर उसके बाद जो मेरे इधर का नीम का पेड़ है, वहाँ पे ना पैर पड़ना हम लोग का हमेशा का ज़रूरी रहता है। ये जो नीम का पेड़ है, यहीं पे तुलसी का पेड़ है और इसी के बाजू में गेट के इधर एक बाल्टी या फिर कोई बड़ा सा डब्बे में पानी भर के एक सिक्का भर के रखा जाता है। जो कोई मुंबई जाने लगता है ना तो ये पानी भर के ज़रूर रखते हैं। अब बस अभी सबका मिलना हो गया है। अब मैं चल रही हूँ गेट के इधर, जहाँ पे अम्मा बैठी हुई है। गाँव से जाने लगते हैं ना तो थोड़ा बुरा लगता है, लेकिन मुझे तसल्ली है कि आठ दिन में सभी लोग आ रहे हैं मुंबई। बस तीन जन यहाँ पे बसते हैं, इसके लिए थोड़ा कम बुरा लग रहा है। और अब मैं अपनी गाड़ी से जा रही हूँ एयरपोर्ट, मेरे देवर छोड़ने जा रहे हैं। लेकिन बहुत बड़ा हादसा होने से समझिए बच गया। थोड़ा ही दूर पे गाड़ी गई थी अच्छा हो गया हाईवे पे नहीं गई थी। अगर हाईवे पे गाड़ी रहती तो बहुत स्पीड में गाड़ी रहती तो वहीं पे टायर ब्लास्ट हो गया, नहीं फट गया, बहुत बुरी तरह से फटा था और गाड़ी एकदम धक्का लगाना तो मैं और माधव आगे की सीट के तक मतलब धक्का लग गए थे। तो कुछ किसी को कुछ हुआ नहीं। उसके बाद गाड़ी वहीं खड़ी करके मेरे भाई को फ़ोन किए जो कि घर पे आए हुए थे, वो भी फोर व्हीलर से आए थे तो अपनी गाड़ी लेके आए। अब मुझे एयरपोर्ट पे छोड़ने जा रहे हैं, मुझे और माधव को। अगर माधव गाड़ी में बैठे हैं तो क्या ही हो सकता है। ये सब उनकी लीला रहती है, समझिए मेरे भाई भी आज ही आ चुके थे जो कि उनको ही छोड़ना था। तो उसके बाद अभी वो हमको एयरपोर्ट के बाहर तक जो भी प्रोसेस था कर दिया, अंदर तो नहीं जाने देते हैं, वो बाहर बैठे हैं, मैं पूरा बोर्डिंग करा लूँगी तब जाएँगे। और मैं ना बोर्डिंग के टाइम ज़्यादा कुछ ले नहीं पाई क्योंकि मेरे हाथ में दो बैग था, माधव थे, बस इनको मैं जब चेकिंग में सुला के डाल रही थी ये टावल बिछा के थोड़ा सा मैंने ले ली थी और बहुत ही आराम से बहुत अच्छे से इनका चेकिंग हो गया था।
ये ट्रे में टावल बिछा के मैं अच्छे से इसी में सुला दी थी, स्कैनर मशीन में जाते हैं ना तो इसके लिए इसमें बहुत आराम से कंफर्टेबल में इनका चेकिंग हो गया था। और इस बार मैं ना बिल्कुल डर नहीं रही थी, जब आ रही थी ना तो थोड़े बड़े साइज़ के हैं तो मुझे डर लग रहा था कि कुछ रोके टोके ना, इसके लिए बाल वगैरह नहीं लगाई थी। इस बार तो मैं अच्छे से इनको प्रॉपर तैयार करके लेके आई थी और गोदी में ही ली थी और बहुत आराम से इनका सब कुछ हो चुका है। अब मैं फ़्लाइट के अंदर आप सबको दिखा रही हूँ, बहुत आराम से मेरे गोदी में देखिए पड़े हैं। मैं बीच बीच में इनको दुपट्टा उड़ा दे रही थी क्योंकि इनको सब लोग देख रहे थे, मुझे ऐसा लग रहा था नज़र न लग जाए। और जो मेरा सीट था ना वो बिजनेस क्लास के सामने ही था, ये सामने वाला जो पर्दा दिख रहा है बिजनेस क्लास है, क्योंकि मेरा आगे का ही सीट था। तो जब मैंने बैठ गई आराम से तो सामने एक टी टेबल के जैसा रहता है सीट पे, तो उसी को मैं खोल के इस पे ऊपर इनको बैठा दी थी। इसी तरीके से बहुत आराम से हमारा और माधव का ये सफ़र हुआ। उसके बाद अब मैं मुंबई एयरपोर्ट पे मिल रही हूँ, आप सबको उतर गई हूँ। तो आज हमारी जो फ़्लाइट थी ना, समय से पहले लैंडिंग हो गई और ये है इंटरनेशनल हवाई अड्डा। तो मैं अक्सर डोमेस्टिक पे आई हूँ तो वहाँ पे ज़्यादा दिक्कत नहीं होता है। ये इतना बड़ा बनाया है ना तो थोड़ा सा भूल भुलैया जैसे लगता है। तो मुझे लेने के लिए मेरा बेटा आ रहा है जो कि अभी पहुँचा नहीं है, जल्दी आ गई फ़्लाइट और थोड़ा सा लेट भी निकला तो आधा घंटा कम से कम उसको लगने वाला है पहुँचने में। और मैं यहाँ पे अपना बैग लेने के लिए खड़ी हो गई हूँ और ये मैं और माधव अपना ट्रॉली लेके खड़े हैं। बैग लेने के बाद मैं अभी साइड में बैठूंगी क्योंकि आधा घंटा के लगभग जाने वाला है, वैसा फ़ोन किया था। तो बस अभी हमने सामान ले लिया और माधव भी देखिए बड़े आराम से बैठे हैं, इनको भी बड़ा मज़ा आ रहा है एयरपोर्ट पे देख के। तो बस अभी यहाँ पे थोड़ा टाइम हम लोग इंतज़ार किए, उसके बाद मेरा लड़का आया मुझे लेने के लिए। मुझे तो ना छः बज के सात मिनट पे फ़्लाइट उतार दी थी, लेकिन मैं घर पे बहुत लेट पहुँची क्योंकि यहाँ पे ना ओला भी जल्दी बुक नहीं हो रहा था और उसके बाद ना ट्रैफिक बहुत था, कम से कम डेढ़ घंटा लग गया मुझे घर पहुँचने के लिए। तो अब मैं आ गई हूँ अपने घर पे। सब जगह का मैं वीडियो नहीं बना पा रही थी क्योंकि सब जगह मेरा हाथ भी फंसा हुआ था। तो माधव पहुँच गए अपने फैमिली में, बहुत दिन के बाद इनसे मिले। आप सब भी राधा कृष्णा का दर्शन करके बहुत दिन हो गया होगा, सबका दर्शन कर लीजिए। और मैं अब थोड़ा सा हाथ मुंह धुलूँगी, फ्रेश होंगी, क्योंकि मैं जब से डेढ़ बजे से बैठी हूँ ना ही मैं माधव को उतारी हूँ और ना मैं पानी पी हूँ, कहीं गई हूँ। मैं कुछ अन्न जल कुछ नहीं ली हूँ, जो कि मेरा विस्तारा का फ़्लाइट था उसके अंदर खाना, चाय, कॉफ़ी सब इंक्लूडिंग था, फिर भी मैंने कुछ भी नहीं ली और मुझे बहुत तेज़ से भूख लगी है।
तो माधव को भी मैंने पोंछ के गंगा जल थोड़ा सा छिड़क के इनको भी पानी वगैरह दे दी हूँ। उसके बाद मैं यहाँ खाने के लिए बैठ गई हूँ क्योंकि मैं घर से निकल रही थी तो अच्छे से कुछ खाई भी नहीं थी और काफ़ी लेट हो चुका है। इस टाइम पे दस बज गया बातें करते करते और देवरानी मेरी खाना बना के लेके आई है, उस घर से खाना बना हुआ है। तो बस अब मैं इसी के साथ में ब्लॉग को एंड कर रही हूँ। अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय माता।